दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है? जब भी आप लोग अपना गूगल AdSense अकाउंट ओपन करते हैं तो आपके सामने इस तरह का नोटिफिकेशन आता है। Your YouTube payments are on hold as you have account issues to fix. जब हम एक्शन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो नीचे एक पॉपअप आता है पेमेंट के लिए। Some additional documents are required to verify your tax information. We will use the default application tax rules for your tax residency country until your info is accepted, ठीक है? तो इस तरह का यहाँ पे हमारे पास नोटिफिकेशन और पॉपअप आ रहा है। जबकि हम लोगों ने क्या देखा था, हमारी जो पिछली वीडियो थी, हमारे पास जो Tax का जो ऑप्शन आ रहा था, वहाँ पे हमने जो डॉक्यूमेंट था, अपना जो पैन कार्ड था, वो बिल्कुल ईजिली और सही तरीके से हमने upload कर दिया था। फिर भी हमारे पास इस तरह का नोटिफिकेशन आ चुका है और एक पॉपअप भी बना हुआ आ गया, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इस कंडीशन में घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताऊंगा कि ये नोटिफिकेशन और ये जो पॉपअप आ रहा है रेड कलर का, ये यहाँ से कैसे हटेगा, ठीक है। प्लस प्लस हमारी जो पेमेंट है वो होल्ड बिल्कुल भी नहीं होगी।
हमारे
जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ आपको वैसे ही सेटिंग करनी है, ओके। अब आपको क्या करना है, जब हम लोग अपना वाई टी स्टूडियो ओपन करते हैं और चैनल डैशबोर्ड में जाते हैं और यहाँ पर जब हम अर्निंग वाले ऑप्शन पर आते हैं, डॉलर का साइन बना हुआ है, इस पर क्लिक करते हैं, ठीक है। इसके बाद थोड़ा राइट में जाना है, तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन आता था गेटिंग पेड का, एक्शन रिक्वायर्ड यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है, जबकि यहाँ पे ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं आता था, सेटअप कंप्लीटेड लिखा हुआ आता था ग्रीन कलर में, ठीक है। What you need to do, submit tax information complete in AdSense, ठीक है। हमें इसके लिए क्या करना है, कंप्लीट इन AdSense वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद हमारे सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, नोटिफिकेशन आ जाएगा, एक्शन पे क्लिक करूँगा, नीचे पॉपअप आएगा। अब मैं आपको डेस्कटॉप व्यू में समझा देता हूँ। तो मैंने ये डेस्कटॉप व्यू यहाँ पे ओपन कर लिया है। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आ रहा है Update tax info, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अभी भी यहाँ पे पॉपअप आ रहा है और हम ऊपर की तरफ एक नोटिफिकेशन आ रहा है। थोड़ा सा जूम करना है यहाँ पे Tax Info वाले ऑप्शन पे, ठीक है। यहाँ पे स्टेटस एक्शन रिक्वायर्ड, ठीक है, सबमिटेड डेट लिखी हुई आ रही है और एक्सपायर डेट लिखी हुई आ रही है। हमें यहाँ पे छोटी सेटिंग करनी है। यहाँ पे देखिए एक्शन रिक्वायर्ड के आगे डिलीट का यहाँ पे लोगो बना हुआ है, तो इस लोगो पे हमें क्लिक करना है, डिलीट दिस फॉर्म, ठीक है। जो यहाँ पे एडिशनल यहाँ पे फॉर्म सबमिट हो रखा था वो हम यहाँ पे डिलीट करेंगे, तो डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो देखिए जैसे मैंने डिलीट करा, यहाँ पे ऊपर की तरफ नोटिफिकेशन और जो रेड कलर का पॉपअप आ रहा था दोनों यहाँ से हट चुके हैं, ठीक है। सिंगापुर का जो Tax फॉर्म है वो एक्सेप्टेड हो चुका है। नीचे यूनाइटेड स्टेट का हमारा पहले से यहाँ पे अप्रूव था, दोनों ही हमारे ग्रीन हो चुके हैं। रेड कलर का पॉपअप और ऊपर जो रेड कलर का नोटिफिकेशन आ रहा था वो हमारे हट चुके हैं, यानी कि अब हमारा जो पेमेंट है वो होल्ड नहीं होगा। मैं आपको वापस से ले जाके दिखाता हूँ। वापस से आपको अपना चैनल डैशबोर्ड ओपन करना है, लगभग एक से दो मिनट का टाइम लगेगा, उसके बाद ही आप इसे ओपन करिएगा, ठीक है। तो एक से दो मिनट हो चुके हैं, मैंने चैनल डैशबोर्ड ओपन कर लिया। अब अर्निंग वाले यानी कि जो डॉलर वाला साइन आ रहा है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आने के बाद थोड़ा राइट में जाना है में, तो देखिए यहाँ पे वापस से हमारा वही लिखा हुआ आ गया गेटिंग पेड सेटअप कंप्लीटेड ठीक है?
कॉर्नर में।
Great job you have completed payment setup ठीक है? हमारा जो यहाँ पे सेटअप था वो कंप्लीट हो चुका है। वैसे तो हमारा पहले भी कंप्लीटेड था, लेकिन जो हमारा जो हमने एक्स्ट्रा फॉर्म सबमिट करा था, उसमें क्या था, हमें इसे डिलीट करना था, ठीक है ना? हमारा जो डॉक्यूमेंट था ऑलरेडी अपलोडेड था, लेकिन हमने पहले वाली वीडियो में आप जब आपको बताया था, आपको वैसे ही उसे upload करना था। और इस तरह का अगर आपके में आता नोटिफिकेशन तो आपको इस तरीके से इस वाले फॉर्म को डिलीट करना है, ठीक है? काफ़ी लोगों में नहीं भी आ रहा, जिसमें आ रहा है उनको डिलीट करना है। ऐसा करने से आपकी जो नेक्स्ट पेमेंट होगी वो होल्ड नहीं होगी। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं और इस तरह का नोटिफिकेशन आता है तो आपको इग्नोर नहीं करना, नहीं तो आपकी जो पेमेंट है वो होल्ड हो सकती है। घबराने की उसमें भी कोई बात नहीं, क्योंकि जो हमारी पेमेंट होल्ड होती है वो नेक्स्ट मंथ भी आ जाती है। तो हमें ऐसा क्यों करना भाई, हमारे पास अभी ऑप्शन है, जिस तरीके से मैंने आपको बताया है, एक्शन रिक्वायर्ड वाले ऑप्शन में जाना है, डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, डिलीट करना है फॉर्म को, और इस तरीके से अपना एक दो मिनट बाद चेक कर लेना है हमारा गेटिंग पेड वाला ऑप्शन सेटअप कंप्लीट लिखा हुआ आता है कि नहीं आता। ठीक है दोस्तों, मेक श्योर आपको इस वाली प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया होगा, जो नोटिफिकेशन आपके गूगल एडसेंस अकाउंट पे शो कर रहा था, your YouTube payment are on hold as you have account issues to fix. ठीक है, कैसे एक्शन पे जाना है, कैसे पॉप पे जाना है, Update tax info पे जाना है, इसके बाद एक्शन रिक्वायर्ड फॉर्म को डिलीट करना है। ठीक है, बाकी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.